बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामुअलैकुम, welcome to SmileyFood और मैं हूं नाहिद। आज हम बनाएंगे रेस्टोरेंट और दावतों में बनने वाली चिकन चिंगारी की Recipe. स्मोकी फ्लेवर वाली Chicken की ग्रेवी घर में बनाओगे तो घर वाले यकीन ही नहीं करेंगे कि आपने इसे बनाया है। तो चलिए पूरी फैमिली खुश हो जाए ऐसी मज़ेदार सी चिकन चिंगारी की Recipe घर पर आसानी से किस तरह बनाते हैं देख लेते हैं। चिकन चिंगारी बनाने के लिए यहाँ पर मैंने 500 ग्राम Chicken ली हूँ, हड्डी बिना का, यानी Bonless chicken है। और Chicken को मैंने अच्छी तरह से धोकर जाली वाले बर्तन में रख दी थी ताकि इसमें से सारा पानी निकल जाए। यहाँ पर मैंने Bonless chicken ली हूँ, आप चाहे तो हड्डी वाला Chicken भी ले सकते हो। ये देखिए Chicken के मैंने छोटे-छोटे पीस ली हूँ, तो इस तरह से आपने भी थोड़े छोटे-छोटे पीस ही लेना है। अब सबसे पहले Chicken में हम मसाले लगाएंगे। तो सबसे पहले डाल देंगे इसमें एक चम्मच फुल भर के अदरक लहसुन का पेस्ट, नमक भी डाल देते हैं टेस्ट के हिसाब से। कुछ सूखे मसाले डालेंगे, तो यहाँ पर है आधा चम्मच ज़ीरा पाउडर, एक चम्मच है चिकन मसाला पाउडर। अगर चिकन मसाला पाउडर नहीं है तो गरम मसाला पाउडर इसकी जगह पर डाल सकते हो। और एक चम्मच है लाल मिर्च का पाउडर। यहाँ पर बिल्कुल थोड़ा सा मैंने फूड कलर ली हूँ, आप चाहे तो इसे स्किप भी कर सकते हो। ये सारे सूखे मसाले डाल देते हैं। अब सभी चीज़ों को हम अच्छी तरह से Chicken में मिला देंगे। ये चिकन चिंगारी बहुत ही चटपटा और बहुत ही मज़ेदार बनके तैयार होता है और झटपट भी बनके तैयार हो जाता है। ये देखिए सभी मसाले मैंने Chicken में अच्छे से लगा दी हूँ। अब इसे मैं ढककर आधे घंटे के लिए रख दूँगी, उसके बाद हम इसे बनाएंगे। यहाँ पर देखिए Chicken पर अच्छी तरह से मसाला लग चुका है। अब हम इसे तल लेते हैं, फ्राई कर लेते हैं। तो गैस पे एक मैंने फ्राई पैन रखी है, उसमें डालेंगे तीन से चार चम्मच तेल और सभी Chicken को हम इसमें डालकर फ्राई करना है हमें। तेल के छींटे हाथ पर नहीं उड़े, इसके लिए ध्यान से डालें। मीडियम फ्लेम करके हमें Chicken को फ्राई कर लेना है। इसमें देखिए हमने Chicken की बोटियाँ छोटी-छोटी ली है तो Chicken जल्दी से गल भी जाता है और सारे मसालों का फ्लेवर भी हमारे Chicken में बहुत अच्छा आता है फ्राई करके लेते हैं तो। धीमी आंच पर बिल्कुल भी फ्राई नहीं करना है क्योंकि Chicken में से फिर पानी निकलने लगता है Chicken का। इसके लिए मीडियम आंच पर ही हम इसे चार से पाँच मिनट के लिए फ्राई करेंगे। यहाँ पर देखिए चार से पाँच मिनट हो गए हैं। मीडियम फ्लेम पर मैंने Chicken को अच्छी तरह से फ्राई कर ली हूँ और देखिए एक चेक करके भी दिखा देती हूँ मैं।
ये देखिए Chicken की बोटी बहुत अच्छी तरह से गल गई है। छोटे पीस भी थे और Chicken पर मसाला लगा कर रखा था ना हमने, उसकी वजह से Chicken बहुत जल्दी गल जाता है। और Chicken को बहुत ज़्यादा देर तक फ्राई नहीं करना है, वरना Chicken क्या है कड़क होने लगता है। तो अब इसे हम एक प्लेट में निकाल लेंगे। ऐसे ही डायरेक्ट देखिए हम Chicken ka salan वगैरह बनाते हैं ना, तो Chicken के अंदर इतना टेस्ट नहीं आता है, लेकिन ये ChickenChingari बनाकर एक बार ज़रूर देखना, बहुत टेस्टी बनता है, बिल्कुल रेस्टोरेंट की तरह ही आपको लगेगा। सभी Chicken की बोटियों को मैंने निकाल ली हूँ और देखिए कितना प्यारा कलर आया है और Chicken भी हमारा पूरी तरह से गल चुका है। अभी इसे साइड में रखूँगी मैं और ये बचे हुए तेल में ही ChickenChingari की हम ग्रेवी बना लेते हैं। यहाँ पर मैंने तीन प्याज ली हूँ मीडियम साइज़ की और चॉपर में बिल्कुल बारीक बारीक चॉप कर ली हूँ। तो आपने भी इस तरह से प्याज को बिल्कुल बारीक करके लेना है ताकि ग्रेवी की तरह हो जाए। ये डाल देते हैं और प्याज को हम सुनहरी होने तक फ्राई करेंगे। यहाँ पर चम्मच चलाते हुए मैंने प्याज को अच्छी तरह से लाल कर ली हूँ। तो देखिए प्याज को कच्ची बिल्कुल भी नहीं रखना है, वरना ग्रेवी में टेस्ट अच्छा नहीं आएगा, तो ये बात का ध्यान रखना है। प्याज हमारी अच्छे से फ्राई हो गई है। अब इस टाइम पर डालेंगे हम एक बड़े साइज़ का टमाटर बारीक कटा हुआ और ग्रेवी के हिसाब से नमक भी अभी डाल देंगे ताकि टमाटर भी जल्दी से गल जाए। हमने Chicken में भी नमक डाला है तो अभी ग्रेवी के हिसाब से डालना है आपको। इसे भी मिला देंगे और टमाटर को भी हमें अच्छी तरह से भून कर मैश कर लेना है। टमाटर अच्छे से हमारे गल जाना चाहिए, वहाँ तक हम इसे पका लेते हैं। गैस की फ्लेम अभी मेरी मीडियम ही है। मैं इसे अच्छी तरह से टमाटर सॉफ्ट होने तक पकाऊंगी। यहाँ पर देखिए टमाटर हमारे अच्छी तरह से गल गए हैं और ग्रेवी की तरह हो गए हैं। इस तरह से आपने भी इसे ग्रेवी की तरह कर लेना है। मैं यहाँ पर 500 ग्राम Chicken ली हूँ ना, तो उस हिसाब से मैंने इसमें प्याज और टमाटर डाली हूँ। अगर आपके घर में फैमिली मेम्बर ज़्यादा हो, ग्रेवी आपको ज़्यादा बनानी हो ना, तो आप अपने हिसाब से थोड़ी प्याज और टमाटर को बढ़ा भी सकते हो, उससे ग्रेवी ज़्यादा बन जाती है। अब इसमें डालेंगे हम एक चम्मच भर के अदरक लहसुन का पेस्ट। तो अदरक लहसुन फुल चम्मच भर के ली हूँ मैंने, देखिए। और साथ ही में सूखे मसाले भी डाल देंगे हमारे। तो यहाँ पर है दो चम्मच धनिया पाउडर, डेढ़ चम्मच है लाल मिर्च का पाउडर, मिर्च आप अपने हिसाब से ले लेना, आधा चम्मच है गरम मसाला पाउडर, एक चम्मच है ज़ीरे का पाउडर, आधा चम्मच है हल्दी पाउडर। ये सारे मसाले डाल देंगे और इसे भी हमें थोड़ा सा भून कर लेना है। पहले हम इसे मिक्स कर देंगे और जलने लगेगा तो फिर इसमें थोड़ा पानी डालकर भूनेंगे।
घर के ही बेसिक मसालों से ये रेसिपी मैं बना रही हूँ, लेकिन माशाल्लाह बिल्कुल रेस्टोरेंट की तरह ही बनती है। सिर्फ आपने उसे बनाने का तरीका आपको आना चाहिए, तो आपके घर वालों को बिल्कुल ऐसा ही लगेगा जैसे रेस्टोरेंट में खा रहे हैं। अब मसाले जले नहीं, इसके लिए मैं थोड़ा पानी डालूंगी इसमें। ये आधा गिलास जैसा पानी डाल दी मैंने इसमें। गैस की फ्लेम धीमी कर देंगे हम। तो इसे मैं ढक देती हूँ और धीमी आंच पर दो से तीन मिनट के लिए मसाले को अच्छे से भूनने देंगे। बीच में एक से दो बार चेक भी कर सकते हो। और आगे इसके अंदर देखिए एक मेन इंग्रेडिएंट डालने वाली हूँ, तो वो बता देती हूँ मैं आपको। तो ये मसाले की भुनाई हो रही है वहाँ तक देखिए आपने बारह से पंद्रह काजू लेना है और काजू को मिक्सर जार में डालकर पानी डाले बिना ही पाउडर बना लेना है इसका। ये डालने से हमारी ग्रेवी क्या है, क्रीमी टेक्सचर वाली, और जिस तरह से होटल रेस्टोरेंट में होती है ना वैसी ग्रेवी बनकर तैयार होती है। तो काजू तो सभी के घर में होते हैं, तो काजू ना हो अगर तो इसकी जगह पर आप मगज़तरी यानी तरबूज के बीज भी ले सकते हो। तो ये मसाला भून रहा है वहाँ तक इसका पाउडर बना लेती हूँ मैं। यहाँ पर देखिए मैंने काजू का पाउडर पीसकर तैयार कर ली हूँ। इस तरह से काजू पीसकर तैयार कर लेना है। अब मसाले को भी चेक कर लेते हैं हम। मसाले की भी मैंने बहुत अच्छे से भुनाई कर ली हूँ। ये देख सकते हो आप, तेल भी पूरी तरह से ऊपर आ गया है और मसाला हमारा अच्छी तरह से भुन चुका है। ये देखिए जितनी अच्छी मसाले की भुनाई होगी ना आपकी ग्रेवी में, उतना ही अच्छा टेस्ट आ जाता है। तो अब हम क्या करेंगे, जो हमने Chicken फ्राई करके रखा है ना, तो वो Chicken डाल देंगे। तो ये सभी Chicken को मैं डाल देती हूँ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। साथ ही में हमने जो काजू का पाउडर बनाकर रखा है ये भी डाल देंगे। इससे हमारी ग्रेवी बहुत ही मज़ेदार बन जाती है, बिल्कुल होटल वगैरह में बनती है उसी तरह की। आधा चम्मच हम इसमें काली मिर्च का पाउडर डाल देंगे। एक चम्मच कसूरी मेथी, इससे खुशबू बहुत अच्छी आती है, तो अगर है तो ज़रूर डालना। और देखिए इसकी ग्रेवी थोड़ी सी चटपटी होती है, इसके लिए मैंने यहाँ पर एक चम्मच चाट मसाला पाउडर ली हूँ। अगर चाट मसाला नहीं है तो आप इसकी जगह पर बाद में आप एक नींबू का रस डाल सकते हो, जिससे इसकी ग्रेवी बहुत ही चटपटी बनती है। सभी चीज़ों को हम ग्रेवी के अंदर अच्छे से मिक्स कर देते ताकि जो ग्रेवी का टेस्ट है वो भी हमारे Chicken के अंदर आ जाए। वैसे तो माशाल्लाह हमने Chicken में ही इतना अच्छा टेस्ट दे दिया है कि Chicken रुखा ही तला हुआ खाओगे ना आप तो बहुत ही मज़े का लगता है। अब यहाँ पर हमें धीमी आंच पर ही इसे पकाना है, क्योंकि हमने इसमें काजू का पेस्ट डाला है तो वो जले नहीं। पहले सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर देते हैं। इस टाइम पर अब आपने पानी डाल देना है। तो ग्रेवी आपको कितनी थिक चाहिए उस हिसाब से आपने पानी डालना है। तो इसकी जो ग्रेवी होती है बहुत ज़्यादा पतली नहीं होती है, रेस्टोरेंट में थोड़ी सी इसकी ग्रेवी गाढ़ी होती है, तो उस हिसाब से आपने पानी डालना है।
यहाँ पर आधा गिलास से थोड़ा ज़्यादा पानी डाल दी हूँ मैंने, क्योंकि चार से पाँच मिनट ये पकेगा। हमने काजू को भी भिगो कर नहीं लिया, कच्चा ही पीस कर डाला है ना, तो वो भी इसमें अच्छे से पक जाएगा। ग्रेवी भी अच्छे से थिक हो जाएगी हमारी, जैसी हमें चाहिए उस तरह की। तो आप अपने हिसाब से पानी इसमें एडजस्ट कर लेना। थोड़ा सा पानी मैं और डाल रही हूँ, तो ये एक गिलास पूरा पानी डाल दी मैंने। देखिए अच्छे से मिक्स करके हम इसे ढक देंगे और चार से पाँच मिनट के लिए बिल्कुल धीमी आंच पर पकने देंगे। बीच में आप एक बार चम्मच इसमें चला सकते हो ताकि नीचे से ग्रेवी हमारी तलिए में चिपके नहीं। यहाँ पर देखिए पाँच से छः मिनट हो गए, धीमी आंच पर मैंने ग्रेवी को अच्छी तरह से पकने दी हूँ और आप देख सकते हो माशाल्लाह देखिए तेल भी पूरी तरह से ऊपर आ गया है। ये देखिए, और ग्रेवी की थिकनेस भी दिखा देती हूँ आपको। ये देखिए इस तरह की है। ये थोड़ी सी गाढ़ी होती है क्योंकि ये जैसे जैसे ठंडी होते जाएगी ना वैसे वैसे ये और गाढ़ी होते जाती है। इसके लिए आपने अपने हिसाब से इसमें ग्रेवी को एडजस्ट कर लेना है। तो देखिए ये ग्रेवी वाली चिकन चिंगारी हमारी बनकर तैयार हो गई है। इसे रुमाली रोटी, पराठा या फिर नान के साथ खा सकते हो आप, कुलचे के साथ खा सकते हो या फिर राइस के साथ भी खा सकते हो। रेस्टोरेंट में इसी तरह से इसे बनाया जाता है। तो लास्ट में अब हम क्या करेंगे, इस पर कोयले का स्मोकी फ्लेवर देंगे, क्योंकि ये चिकन चिंगारी बना रहे हैं हम, तो वो करना ज़रूरी है, जिससे स्मोकी फ्लेवर आता है तो इसका टेस्ट और भी ज़्यादा बढ़ जाता है। तो साइड के गैस पे मैंने कोयले को गर्म कर लिया अच्छी तरह से। अब चिकन के पीस को मैं इस तरह से रख दूंगी और डायरेक्ट ही इसमें जलता हुआ कोयला रखकर उस पर थोड़ा सा घी या बटर डाल दूंगी और ढक दूंगी पाँच मिनट के लिए, ताकि पूरा कोयले का स्मोकी फ्लेवर हमारी ग्रेवी में आ जाए। तो अब मैं गैस बंद कर देती हूँ और इसमें जलता हुआ कोयला रख देती हूँ। यहाँ पर देखिए कोयला अच्छी तरह से गर्म हो गया है। डायरेक्ट ही कोयले को हम इसमें डाल देंगे ग्रेवी में, चिकन की बोटियों के ऊपर। और जलते हुए कोयले पे हम देसी घी डाल देंगे, बटर डाल देंगे या तेल डाल देंगे। यहाँ पर चार से पाँच मिनट हो गए हैं। अब हम ये कोयले को निकाल लेंगे। तो माशाल्लाह पूरे किचन में हमारे कोयले के स्मोकी फ्लेवर की खुशबू आ रही है। और देखिए चिकन चिंगारी हमारी बनके तैयार हो चुकी है। तो देख सकते हो आप कि कितना बेहतरीन चिकन चिंगारी हमारी बनकर तैयार हो चुकी है। आपने घर में कोई छोटी मोटी बर्थडे पार्टी रखी हो या कोई मेहमानों की दावत रखी हो तो आप इसे घर में बना सकते हो। आपकी दावत में चार चांद लग जाएंगे और ये खाने में बहुत टेस्टी और मज़ेदार बनकर तैयार होता है। घर की चीज़ों से हमने बनाया है इसे बिल्कुल RestaurantStyle. तो ये चिकन चिंगारी अपने घर पर अपनी फैमिली को ज़रूर बनाकर खिलाए, माशाल्लाह सभी को बहुत पसंद आएगा। तो चलिए गर्मा गर्म इसे हम Tandoori Roti के साथ डिश आउट कर लेते हैं। आप चाहे तो रुमाली रोटी या फिर नान कुलचा या फिर राइस के साथ भी इसे डिश आउट कर सकते हो। तो चलिए हम इसे गर्मा गर्म डिश आउट कर लेते हैं।
ऐसे ही नई नई Recipe सीखने के लिए Channel को subscribe कर ले। आज की ChickenChingari की Recipe पसंद आई हो तो Video को Like करें, अपने दोस्तों और रिश्तेदारों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। अपना बहुत सारा ख्याल रखें, दुआओं में हमें भी याद रखें। फिर मिलते हैं इंशाल्लाह एक नई Recipe के साथ। अल्लाह हाफिज़।